स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
टी ट्वेंटी का सीजन अब वापस लौट चुका है और आज से शुरू होना है कैरेबियन प्रीमियर लीग। तो जय भाई के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूं और बनानी है टीम और करनी है मदद,
जीतना है खूब सारा इनाम और पैसे, युवराज सिंह को हराना है, दो गुना कैश कमाना है।
जीतना है खूब सारा इनाम। बिल्कुल।
तो इससे पहले कि आप कैश जीतें, थोड़ी सी बात कर लेते हैं cpl पे।
हम्म
पिछला सीजन अगर बात करें तो ट्रिनबागो ने जीता था और इतने शानदार तरीके से जीता था, बिल्कुल एक भी मैच पूरी सीरीज में नहीं हारे थे।
डोमिनेट।
और आज जो पहला मुकाबला है उनका Amazon Warriors के साथ होगा
Guyana Amazon Warriors versus Trinbago Knight Riders और ये मुकाबला होना है साढ़े सात बजे। और दूसरे मुकाबले की भी बात करेंगे जो कि सुबह होगा साढ़े चार बजे।
साढ़े चार बजे।
और शुरुआत करते हैं पहले मुकाबले से।
पहले मुकाबले की बात करते हैं अनुज, अगर खिलाड़ियों की बात करें तो टी ट्वेंटी का फॉर्मेट जैसे ही आता है, जो वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी होते हैं उन पे सबकी नज़रें टिक जाती है।
बिल्कुल।
और यहाँ तो आपको इंटरनेशनल खिलाड़ियों से लेके डोमेस्टिक क्रिकेट खेलने वाले बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी यंग टैलेंट उभर के आते हैं। अगर पिछले सीजन की बात करें तो काइल मैयर्स का नाम सामने आया था, जेडन सील्स आए थे, तो उस तरह इन्होंने वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट खेलना शुरू किया।
हम्म।
तो उस लिहाज से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप अपनी टीम को बैलेंस बना के चुनें। तो पूरी ग्यारह खिलाड़ी तो हम नहीं चुनेंगे क्योंकि पॉइंट्स का अंतर होता है, लेकिन मदद आपकी पूरी करने की कोशिश करेंगे। चार चार खिलाड़ी अगर दोनों टीमों से बात करें तो अनुज, सबसे पहले अगर ट्रिनबागो की बात करें तो ट्रिनबागो में एक नाम ऐसा है जो आप टी ट्वेंटी क्रिकेट
ज़रूरी खिलाड़ी जो हैं, हाँ। हम्म।
की बात करते ही अपने आप उनको चुन लेते हैं। आप कायरन pollard.
कायरन pollard का अगर जिक्र आता है तो फिर उस नाम को कैसे भूला जा सकता है, भले फिर वो कोई भी लीग हो टी ट्वेंटी की।
और कायरन pollard के अलावा भी और
बहुत सारे ऐसे खिलाड़ी हैं, लेकिन क्योंकि ज़रूरी खिलाड़ियों की बात हो रही है ट्रिनबागो नाइट राइडर्स की तरफ से, तो कायरन pollard ज़रूरी हो जाते हैं। लेंडल simmons का नाम आता है।
लेंडल simmons ओपन करते हैं और ऐसे आमतौर पर अगर आप देखें तो बहुत ऐसे खिलाड़ी नहीं है, लेकिन बड़े मुकाबलों में रन बनाते हैं।
बिल्कुल।
और आईपीएल में भी हमने देखा है मुंबई इंडियंस के लिए खेलते हैं, उन्होंने कई बार मैच जिताऊ पारियां के लिए, तो वो भी हमारी मेरी टीम में, मैं अपनी टीम में उनको रखता हूँ।
हम्म हम्म
कायरन pollard के अलावा दूसरा नाम जो है लेंडल simmons का है।
हम्म
तीसरा अगर अगर बात करूँ तो एक मैं गेंदबाज चुनना चाहूँगा जो कि सुनील नारायण होंगे।
हम्म हाँ,
इसके अलावा बल्लेबाजी भी कर लेते हैं तो उनको रखना हमेशा सेफ बेट होता है।
बैटिंग कर लेते हैं, अच्छे खासे शॉट लगा लेते हैं।
इसके अलावा एक जो मैं दाव खेलूंगा वो डैरन bravo होंगे।
हम्म।
डैरन bravo या tim seifert में एक कंफ्यूजन थी मुझे, लेकिन आ, मुझे लगता है कि डैरन bravo वहाँ की कंडीशन में अभी साइफर्ट को जाके वहाँ थोड़ा सा एक्लेमेटाइज होने में टाइम लगता है, तो उस हिसाब से मैं किसी कैरेबियन खिलाड़ी को ही चुनूंगा।
फिर आपके ऊपर डिपेंड, हाँ।
तो ये मेरे चार खिलाड़ी हो जाते हैं ट्रिनबागो नाइट राइडर से।
हम्म।
अगर गयाना की बात करें तो गयाना से मैं shimron hetmyer को लूंगा।
nicholas pooran,
nicholas pooran अपने आप सेलेक्ट होते हैं। इसके अलावा दो और खिलाड़ी बात करूँ तो मैं अगर लेता हूँ मोहम्मद हफीज़ को मैं अपनी टीम में शामिल करूँगा।
मैंने भी यही सोचा था क्योंकि ऑलराउंडर का काम कर लेते हैं।
और इसके अलावा जो उनके ओपनर बल्लेबाज हैं ब्रैंडन किंग, अगर तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हैं, अगर टिक जाते हैं तो सामने वाले गेंदबाजों की खैर नहीं है।
हम्म।
हालांकि इस मुकाबले में अगर पलड़ा भारी होने की बात करें तो ऑब्वियस सी चॉइस हो जाती है ट्रिनबागो, लेकिन टी ट्वेंटी फॉर्मेट है और वेस्ट इंडीज़ के खिलाड़ी उलटफेर करने में माहिर है, तो हो सकता है कि अमेजॉन वॉरियर्स भी इस मुकाबले में चौंका दे।
कुछ हाँ उलटफेर कर सकते हैं क्योंकि प्लेयर्स तो वही है ना आपके पास में हैं तो करीबियन प्लेयर्स, और आपको पता चलता है जब मिक्सअप होके वेस्ट इंडीज़ की टीम बनती इतनी खतरनाक। तो ये तो रही पहले मुकाबले की बात, लेकिन अब बात करेंगे दूसरे मुकाबले की, बारबाडोस वर्सेस सेंट कीट्स का जो मैच होने वाला है साढ़े चार बजे वाला। ये भी एक बड़ा मुकाबला होगा क्योंकि पहले मुकाबले की तरह इसमें भी बड़े बड़े दिग्गज खेलने वाले हैं।
अगर उधर कैरन pollard थे तो उधर क्रिस GAYLE है,
अगर उधर आपको ऑलराउंडर में सुनील नारायण दिखते तो यहाँ पे फिर आपको एडविन bravo भी दिखेंगे।
फैबियन एलन है, तो काइल मायर्स हैं, बहुत सारे खिलाड़ी ऐसे हैं।
बिल्कुल। तो
तो आप कंफ्यूज नहीं होइए, चार खिलाड़ी मैं बताता हूँ आपको, चार खिलाड़ी अनुज बताएंगे दोनों टीमों से। तो अनुज शुरू करते हैं।
हम्म विकेट कीपर अगर मैं देखूं सेंट कीट से तो जोशुआ डिसिल्वा का नाम आता है सामने।
बिल्कुल अपने आप चॉइस बनते हैं, यंग खिलाड़ी हैं और बहुत ही एक्साइटिंग टैलेंट है।
बिल्कुल। हम्म उसके बाद बल्लेबाजी में क्रिस GAYLE को चुनूंगा और बिल्कुल।
क्रिस GAYLE को तो आप भूल ही नहीं सकते, अपने आप टी ट्वेंटी फॉर्मेट में पिछला सीजन नहीं खेले थे GAYLE, इस सीजन में वापस आए हैं तो एक धमाकेदार प्रदर्शन की उम्मीद
हम्म फैबियन एलन और ड्वेन bravo, ये दोनों खिलाड़ी भी अपनी टीम में ज़रूर रखूंगा। ड्वेन bravo क्योंकि मुझे हमेशा से लगते हैं, भले वो फिर आईपीएल की बात हो या फिर cpl की बात हो, कि मैच विनिंग खिलाड़ी तो हैं और पॉइंट्स तो भर के देते हैं वो।
वो भी है। मतलब हाल फिलहाल में मैंने वो bravo को बहुत ज़्यादा फॉलो नहीं किया है और पता नहीं मुझे लगता है कि अब शायद वो एज, लेकिन cpl में आप उनसे एक बार से फिर से उम्मीद कर सकते हैं क्योंकि हाल में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज में अच्छे विकेट लिए थे, तो उम्मीद है।
हाँ। हम्म उम्मीद। हम्म
अब अगर बात करें बारबाडोस की तो सबसे पहले एक जो कप्तान है उनके जेसन होल्डर, वो अपनी चॉइस बनाते हैं, किसी भी टीम में जगह पाएंगे वो।
बारबाडोस की।
इसके अलावा जॉनसन चार्ल्स हैं, शे होप को भी मैं रख सकता हूं, बट शे होप और जॉनसन चार्ल्स में मैं पहले प्रेफर करूंगा जॉनसन चार्ल्स को, क्योंकि शे होप के जो बैटिंग स्टाइल है वो टी ट्वेंटी को थोड़ा सा उतना सूट नहीं करता। काइल मायर्स अपनी टीम में आते हैं। इसके अलावा अगर एक गेंदबाज की बात करूं तो हेडन वॉल्स जूनियर को मैं अपनी टीम में रखूंगा। तो ये आठ खिलाड़ी इस मुकाबले से हो गए। बाकी तीन खिलाड़ियों को आप अपने पॉइंट्स के आधार पर रखिए और खूब सारे इनाम जीतिए, यही उम्मीद है।
बिल्कुल।
और अगर आप जीतते हैं तो हमें अनुज को और मुझे टैग करके ज़रूर बताइए कि आपने कौन सा जो कॉन्टेस्ट था वो खेला था और क्या आपने युवराज सिंह को हराया।
तो
तो ये तो होगा, लेकिन युवराज सिंह को आप हराएंगे ये तो आपके लिए खुशी की बात होगी। हमें भी आप अपने बता सकते हैं कि आप की कितने पॉइंट्स मिले और आपने हराया नहीं हराया। लेकिन इसके अलावा जो cpl है यहीं तक ख़त्म नहीं हो जाता, क्योंकि ये तो दो मैच की बात थी, सीज़न अभी शुरुआत ही हुई है, इसके बाद और भी मैचेस आने वाले हैं।
आपको cpl के हर update, pre match preview, team बनाएंगे आपके साथ और मैच रिपोर्ट भी लेकर सुबह में आपके साथ दीपक जुड़ेंगे।
बिल्कुल।
तो आपको पूरा का पूरा cpl अगर आप फॉलो करते हैं तो आपको स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करने की जरूरत है, नोटिफिकेशन की घंटी भी बजा लीजिए ताकि सारी अपडेट आपको cpl की मिलती रहे।
हम्म।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।